हाई गाईज मैं हूँ आशी जान्यानी आपका दोस्त रॉम मुटिवेशनलडाइश.com हर हफते की तरह यहां पे भी आर बैक पर दिस ताइम इस ताइम इस सीरीज का नया विडियो है यह सीरीज मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मैं आपके साथ उन कॉंसेप्स को इंट्र स्कूल जो आपके कॉलजेश में भी आपको लाइफ में कभी भी नहीं सिखाएंगे और जब आप एक नौकरी ढूमने बाहर जाओगे या फिर उससे भी डिफिकल्ट एक बिस्निस अगर स्टार्ट करने की अगर आप चाहर रखते हो तो इस आर दोस लाइफ स्किल्स है जो आपने मेवी सेल्स के बारे में सुनाएं मेवी आपके पास सेल्स के बारे में एक आइडिया है कि सेल्स उन लोगों के लिए होती है जिनके पास जॉब नहीं है salesperson वो इंसान होता है जो फीड में जाता है लोगों को push करता है अपना product खरीदने के लिए और उनसे जूट भी बोलता है उनके साथ over commit भी करता है salesperson वो इंसान होता है जो आपको phone करता है और बोलता है कि sir मेरे पास यह नया SIM card है मेरे पास यह नहीं insurance policy है मेरे पास आपके लिए नया credit card है मेरे पास आपके लिए टूर package है और हम उसको phone करके बोल देते है not interested I want to warn you कि इन सब चीजों को हम sales नहीं कहते हैं यह sales नहीं होता है मुझे ही बात बताईए यह sales की परिभाषा है यह sales की definition है यह आपको किस ने बताया कि आपके school ने बताया कि आपके parents ने बताया कि आपके teachers ने बताया कि आपके college ने बताया हम सब ने मिलके एक sales की definition को बना लिया आधी knowledge के साथ कि यही sales है और हम assume करने लगे कि sales वो चीज है जो वो लोग करते हैं जिनके पास नौकरी नहीं है sales वो चीज होती है जिसमें इंसान push करता है लोगों से जोड बोलता है हम गलत सोच रहे हैं that is not sales sales is life and मैं आपको इस concept के साथ आज introduce करना चाहता हूँ sales वो ही एक चीज है दुनिया में खाली एक चीज है मेरे my friends जो हमें आगे बढ़ाती है वो है sales हम सब कोई ना कोई product कोई ना कोई service या कोई ना कोई idea बेच रहे हैं आज जब आप अपने दोस्त के साथ बात करते हो और अपना opinion share करते हो कि I believe यह सही है I believe यह गलत है I believe इंडिया में यह अच्छा है I believe अमेरिका में यह अच्छा है you are selling to your friend your opinion और अगर आपका दोस्त आपको होता है हां यार I agree with you you are successful in selling sales हर चीज में 차 is अगर sales नहीं होता अगर transaction नहीं होता तो यह सोचो कि हमारी दुनिया आगे कैसे बढ़ती हमारी दुनिया में जो transactions होते हैं जो growth होती है जो evolution होता है वो कहां से होता हमहीं यह छीजेई school में नहीं सिखाई जाती है, life में नहीं सिखाई जाती है but अगर मैं आपके साथ कुछ शेर करना चाह हम life के बारे में one of the most important skills to know about life is knowing what is sales and then exactly how to sell जो हमें कभी भी नहीं बताया जाता है so let's get back to our topic let's understand की active में sales होती क्या है और ये कहां से चालो हुई guys, एक बार इस board को देखिए, मैं आपको कुछ समझाना चाहता हूँ sales के बारे में और in fact life के बारे में जो आज तक हमें कहीं पर भी नहीं सिखाए जाता है और ये बहुत important lesson है life के बारे में so God से सुनना और इसको समझना चाहे तो इस video को एक से जादा बार देखना पर understand this thing about life, okay हमारी दुनिया evolved कैसे होई पहरी क्या होता था हम जब जंगल में रहते थे हम जब आदिवासी थे मैं आपके पास आके आपको बोलता था यार मैं आपको थोड़ा खाना दे देता हूँ आप मुझे थोड़े कपड़े दे तो मुझे धंड लग रही है या फिर मेरे कपड़े ले लो क्योंकि मेरे पास extra कपड़े पड़े हैं और मुझे आपकी गुफा में सोने के लिए आज रात के लिए जगा दे दो क्या बोलते थे हम इसको हम इसको बोलते हैं पास शिस्टम, Exchange of Goods and Services यह सेल्स थी अगर मैने आपको कुछ मेरा दिया और आपने आपका मेरे को कुछ दिया वी डिड़े को कुछ दिया वी डिड़े ट्रांजक्शन विच इसकॉल सेल्स तेल्स तिंग जो हमारी जिंदगी में एक्जिस करती है फ्रॉम टाइम जब से हमें केव में थे वो टाइम पे हमारी दुनिया में हमारी जिंदगी में खाली तीन चीजों की बेसिक निसेसिटी होती थी जिसको आज भी हम स्कूल में बढ़ते हैं इमाजिन करो आप और में 2017 में रह रहे हैं बहुत ही जल हम 2018 में पहुंच जाएंगे और आज भी हमारी जिंदगी में हमें स्कूल में सखाया जाता है हमारी बेसिक नीज गया है फूड, क्लोधिग, एंशेटर क्या आपको बताया जाता है कि 2017 और 2018 में और भी बेसिक नीज है जैसे आपका फोन है, आपका इंटरनेट है, आपका ट्रांस्पोटेशन है और आपकी बेसिक एजुकेशन है क्या है, वह एक अलग टॉपिक है पर इस बात को ध्यान रखे काफी चीज़े है जो स्कूल, कॉलिज में नहीं सिखाया जाती है जो स्कूल, क्या है जो स्कूल, क्या है ये रिच और ये पूर आया का से ये रिच और पूर आपने और मैंने बनाया हम जब जंगल में थे, कॉन रिच, कॉन पूर we all were living in the cave we all were hunting for food है ना, पर फिर, जब इतने transactions होने लगे हमारी needs हमारी needs की जो value थी वो बढ़ गई तब हमने coins बनाये हमने bronze, copper, silver, gold के coin बनाये और जो इंसान समझ गया की gold की value सबसे जाद है वो ये भी समझ गया की gold को कैसे कमाना है और क्या बीचना है वो बन गया rich और बाकी के लोग हो गये poor या फिर relatively poor क्योंकि वो इस बात को नहीं समझ पाय that they have to sell something and they have to sell something of value हमने बनाया rich और poor but sales हमेशा से थी और जो इंसान sales को समझ गया, वो बन गया rich फिर क्या हुआ अब needs के अलावा हमारी needs के अलावा आगी wants आज आपको और मेरे को खाना खाना है पढ़ा पर में biryani खाना चाहते है हम साधी कपड़े भी पहन चाहते है पढ़ हमें branch चाहिए है हमारी wants है हम एक घर में बहुत सारे लोग रह सकते है पढ़ हम सबको अपना-पना घर चाहे अपना-पना विला चाहे अपना-पना penthouse चाहे अपना खुद का summer house भी चाहे यह सब कैसे हुआ क्योंकि हमारी needs के अलावा अब आ गई थी हमारी wants जिसकी वजय से हमारी दुनिया evolved हुई और उसकी वजय से आया cash और check और जो लोग समझ गए कि वह कौनसी चीज़ हम है जिनकी जरूरत है जिनकी wants जादा है वह लोग बन गए और भी rich और बाकी लोग रह गए poor हमने बनाया यह rich or poor और जो लोग समझ गए की sales क्या होती है वह बन गए rich अब क्योंकि हमारी wants और बढ़ गए इस board को ध्याम से देंगे भी कि हमारी evolution कैसे हुई है when we talk about sales जब हम rich और poor की बात करते है हमने निकाले cards क्योंकि भाईया इतना सारा cash काली करना बहुत मुश्किल हो गया है हम इतना cash हर जगा नहीं लेके जा सकते it is very risky तो हमने निकाले cards क्योंकि जादा cash चाहिए था क्योंकि wants जाता थी needs भी जादा थी पर हमारी दुनिया evolved हुई wants पे and उसके बात देखिए क्या हुआ हमे cards भी जादा लगने लगे क्योंकि हर rank में हर इंसान ने अलग-अलग time के अपने अपने shopping के travel के planes के transactions के सब चीज के card निकाल दिये फिर हमने बोला कि नहीं हमें cards भी इची है क्योंकि हमारी अब और भी wants है हमें cards भी maintain करना मुश्किल हो गया है तो हमने निकाले NEFT transaction क्योंकि we are on the planet जो हमेशा evolve होता है हमारी universe की तरह तो हमारी बढ़गे और भी wants और और भी wants और अब हमने निकाल दिये e-payments क्या है PTA क्या है Mobyquick और क्यों है UPI विकास हमारी इतनी ज़रूरते हैं इतनी चीज़े हैं कि हम NEFT करने के लिए भी wait नहीं कर सकते everything happened विकास हमारी दुनिया चलती है transaction पे हमारी दुनिया चलती है sales पे और जो इंसान sales को समझ गया वो बन जाता है rich या फिर वो इंसान अपने cash को अपने पैसे को और भी आगे बढ़ा पाता है और जो इंसान इन चीजों के साथ life में adopt नहीं कर पाता है वो अपने cash को lose कर देता है या फिर वो बन जाता है poor प्लीज समझे sales is everything everything is sales हमें sales कैसे करनी है और सही sales क्या हो दी है वो सीखना हमारी duty है हमारा obligation है sales वो नहीं होता है जब आप किसी को push करते हो sales वो नहीं होता है जब आप किसी को force करते हो and sales is not the worst job on this planet sales is the best job on this planet sales ही हो एक skill है जो आपको सिखाती है how to talk to people how to be confident how to deal with rejection how to present your product service or idea because we all are selling how to negotiate, how to close the deal and how to service your clients and how to become rich so इस बात को ध्यान रखिए कि स्कूल में आपको यह चीज कोई भी नहीं सिखाएगा but it is your duty, your obligation and your responsibility to learn what is sales and how to do sales because everything is sales and if you want to become rich you need to know the right way of doing sales because आपका question में अचीए what next, इसके बाद क्या and am I ready for this मैं हूँ आशी जयानी आपका दोस from motivationaldaddies.com stay tuned to our channel अगर अभी तक आप में subscribe नहीं किया है तो please do subscribe क्यूंकि हर वीग हम आपके लिए नया वीडियो बनाते हैं just to share how to become successful in life याद रखिये as I always say it is not difficult यह वो चीजे हैं जो हमें सिखाई नहीं गई पर अगर आप इनको अब सीख लो by watching one video every week I promise you, you will become successful stay tuned, thank you again as always for watching this one bye-bye